नमस्कार दोस्तों, युक्रेयन से चल रहे यूत के बीच, रसिया ने RS-28 सेर्मेट मिसाइल का सफल पर इच्छड कर सभी दुसमन देसों को हैरानी में डाल दिया दोस्तों इस मिसाइल की रेंज 18,000 किलोमीटर से जादा बताई जाती है रसिया इस मिसाइल को दिसमबर तक में साइबिया के बॉर्डर पर तैनात करेगा तो दोस्तों इस मिसाइल की क्या खूबिया है जो इन्हें दूसरे मिसाइलों से अलग बनाती है तो आज के इस वीडियो में हम उसी के बारे में बात करेंगे RS-28 सर्मत एक इंटर कॉंटिनेंटल बैलेस्टिक मिसाइल है इसकी कमान रूस के स्टेटिजिक रॉकेट फोसेस के हाथ में होती है इस मिसाइल को रूसी कंपनी में के रॉकेट डिजाइन ब्यूरो द्वारा डिजाइन किया गया है यह मिसाइल 2019 से अंदर ट्रायल थी और हाल ही में रूसी सेना ने इसे अपनी सेना में कमिशन किया है इस मिसाइल का मास्ट 208.1 मिट्रिक तन है हाला कि लंबाई 35.5 मिटर और गोलाई 3 मिटर तक है एक RS-28 सर्मत मिसाइल के अंदर 10 से 15 वार हेड लगे होते हैं जो दूसरे फेस में हाई स्पीड से अलग-अलग जगहों पर निसाना साथ सकते हैं वहें इसकी स्पीड की बात करें तो इसकी स्पीड 25,560 किलो मिटर प्रती घंटा है बारी भार कम RS-28 सर्मत मिसाइल को पावर देने के लिए ID.274 टॉकेड इंजन लगाया गया है और यह मिसाइल 10 तन तक का विस पोटक ले जाने में सच्छम है